हलो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ डिसकस करने जा रही हूँ एक ओड ओडान ग्रीशियन अर्ण अर्ण क्या होता है एक कलश होता है सुराही होती है और ये ओडान ग्रीशियन अर्ण रुमेंटिक पोईट जानकीर्स ने लिखी थी 1819 में जानकीर्स एक बर ब्रीटिश म्यूजियम में उनने विजट किया और वहाँ पर उनने एक अर्ण देखी एक कलश देखा जिसके बहुत खुबसूरत कार्विंग थी पैंटिंग थी वो पत्थर की कार्व हो चुका था व यह अर्ण अन्रैविश्ट ब्राइड अफ क्वाइटनेस है अन्रैविश्ट ब्राइड होती है अन्टच्ट ब्राइड ऐसी दुलहन जो भी पायस है पेवर है अन्टच्ट है तो क्वाइटनेस हो गया खामोशी क्योंकि यह जो अर्ण है इसको कहा गया है कि यह खामोशी कि एक unravished दुलहन है क्यों? क्योंकि इसके उपर painting हुई है, बहुत चीज़ें बनी है कुछ couple हैं, कुछ musicians हैं कुछ लोग sacrifice करने के लिए जा रहे हैं तो हर चीज़ बनी है लेकिन ये बिल्कुल quiet है हम उसको देखके सब समच सकते हैं कुछ बोल रहे है musician musician जो है, वो music बजा रहा है couple कुछ बातें कर रहे होंगे लेकिन अगर हम earn को देखते हैं तो वो तो बिल्कुल quiet है तो इसलिए उसको unravished bride कहा गया है और फिर वो उसको कहता है कि ये foster child है, silence और slow time का foster child होता है adopted child या गोद लियावा बच्चा तो silence और slow time मतलब बिल्कुल जो वक्त आसा आसा गुजरता है क्योंकि उसके उपर तो वक्त गुजरेगा ही नहीं वो जैसी है, जैसी बनाएगी है वो सालों और सदियों बाद भी वैसी ही रहेगी फिर उसको वो कहता है कि ये औरन silvan historian है मतलब एक historian है जो आपको history बताता है pastoral जो histories बताता है जो इसके उपर जो भी वना है उससे आपको एक history बता चलेगी कि ये लोग कहां जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या हुआ है इनके साथ तो ये historian की तरह उसको कहता है और फिर कहता है कि ये जो अरन है ये एक ऐसी story हमें बताती है जो कि ये जो मेरी rhymes है, जो मैं rhymes लिख रहा हूँ इससे भी जादा sweet है अब वो क्या कहता है कि ये जो इसके उपर बने हुए हैं जो भी painting बनी हुए है उसको समझनी आ रहा कि ये कोई deities हैं कोई देवता हैं या मार्टल हैं या कोई इनसान है उससे समझनी आ रहा क्या है ये और ये औरतों को जो कुछ औरते हैं उनके पीछे कुछ लोग हैं क्या उनको और वो औरतें बचने की कोशिश कर रही हैं तो ये क्या चल रहा है और ये पाइपस जो म्यूजिशन है म्यूजिक बजा रहे हैं क्या है ये क्या वाइल्ड एक्स्टेसी है फिर वो कहता है कि जो heard melodies होती है जो हम गाने सुनते है या म्यूजिक सुनते है वो sweet होता है लेकिन जो हम सुन नहीं पाते वो ज़्यादा sweeter होता अब कैसे नहीं सुन पाते क्यूंकि अब वो देख है ग्रीशन और उनके ओपर कुछ musician बने हुए है वो pipes बजा रहे है लेकिन उसको सुनाई नहीं दे रही वो सिर्फ imagine कर सकता है कि ये कितनी खुबसूरत कितनी sweet हो सकती है अब फिर next वो कहता है कि ये जो एक fair youth है कुछ एक couple है खुबसूरत सा young couple एक tree के नीचे खड़ा है तो वो कहता है कि इनका जो music है ये जो song इनका ये है उसके बारे में वो बोलता है कि ये कितना वो समझ नहीं पाता है कि क्या आगा रहे होंगे और जो bold lover है वो अपनी जो lover है उसकी beloved उसको वो कभी किस नहीं कर पाएगा क्योंकि अगर penting में बन गया है कि वो किस नहीं कर रहा है तो वो वैसा ही हमेशा ही रहेगा लेकिन जो lover है उसे परिशान होने की ज़रूरत नहीं है उसको grieve करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उसे पता होना चाहिए कि उसकी जो beloved है वो कभी fade नहीं होगी वो हमेशा forever beautiful रहेगी और उनका love जो है प्यार ऐसे ही बना रहेगा वो forever fair रहेगी क्योंकि ऐसी painting अब बन चुकी है फिर वो कहता है trees को भी कहता है कि इनको ये तो खुश है मतलब इनको खुश ही होना चाहिए क्योंकि इन पे कभी भी autumn का season नहीं आएगा क्योंकि और न पे बना हुआ है कि spring season दिख रहा है जो trees है उनके साथ leaves है तो कहता है कि आपको परशान होने की कोई जरूर ने क्योंकि ये spring को कभी good bye नहीं कहेंगे forever spring ही रहेगा और न के ओपर बना हुआ और ये जो happy melodies हैं जो गाने बज़ रहे हैं जो pipes जो song बज़ रहे हैं ये सब खुशी के song जो बज़ रहेंगे हमेशां ऐसे ही रहेंगे forever इनको वो enjoy किया जाएगा और ये जो painting है ये हमेशां youthful रहेगी और young रहेगी इसमें किसी किसम की कोई परशानी नहीं होगी फिर वो next कहता है कि अगले stanza में कि ये कौन लोग हैं ये कुछ sacrifice करने जा रहे हैं इनके पास एक young एक हीफर है हीफर होती है young cow ये एक priest है और उसके साथ कुछ लोग है ये लोग अपनी young cow को लेके कहीं sacrifice करने जा रहे हैं और कहता है ये लोग कहीं sea shore के पास से आये हैं कहीं समंदर के किनारे से या river के पास इनका town है ये वहाँ से आये हैं और कहीं ये mountain पे जा रहे हैं जहां पर इनको sacrifice करना है लेकिन जो जिस town को ये छोड़ कर आये हैं उसकी गलियां उसकी street हमेशन silent सुनसान रहेंगी क्योंकि ये लोग पहाड पे जातो रहे हैं लेकिन ये कभी वापस नहीं आपाएंगे क्योंकि जैसा painting बन चुकी है जैसा दिखाया है वैसा ही रहेगा वह बदल नहीं सकता फिर वो कहता है कि ये जो generation है ये old age generation अब ये generation अगर old भी हो जाएगी लेकिन ये जो painting है ये हमेशा forever young रहेगी और ऐसी ही रहेगी कहीं लोग आएंगे और देखेंगे और सालों बाद भी ऐसी की ऐसी रहेगी और end में वो कहता है कि beauty is truth, truth is truth beauty that is all you know on earth and all you need to know कहता है कि सुन्दर्था ही सच्चा ही है और सच्चा ही सुन्दर्था है और ये ही सच्च है और ये ही इस अर्थ पर ये ही सच्चा है और ये ही आपको जानना चाहिए और ये ही जानने के काबल है तो overall old on grecian earn में ये ही है कि point को एक earn मिलती है और उसको देखके वो इतना inspire सा हो जाता है और वो सोचता है कि ये जो उसके उपर painting बनी है ये क्या हो रहा होगा ये क्या बता रही है उसकी history उसको earn देखने से earn की पूरी history पता चल जाती है कि जिस बंदे ने कार्व किया है इसने ये कितनी stories इसके उपर कार्व की है एक couple की अलग से story है जो लोग sacrifice करने जा रहे हैं उनकी अलग से story है और जो लोग वो कुछ लड़कियों के पीछे पड़े हैं और वो बचने की कोशिश कर रही है तो हर एक story अलग अलग उसके उपर दिखाई दे रही है जो के point ने समझी और उसने हमें बताई अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब और शेर जरूर कीजिए